हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Naukri Aspirant में। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक हैं। दोस्तों, हम आपके लिए SSC GD Constable की ब्रह्मास्त्र सीरीज लेकर आए हुए हैं। इस सीरीज में हम आपके साथ हिंदी विषय के 2500 प्लस क्वेश्चन की तैयारी करेंगे। आज हम आपके साथ तीन शिफ्ट के प्रीवियस पेपर क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो चलिए पहले देखते हैं 5 मार्च 2019 की शिफ्ट थर्ड के एमसीक्यू। जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। साथ ही पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। यहाँ से आपको पीडीएफ और नोट्स मिल जाएंगे। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो जल्दी से फटाफट वीडियो को शेयर कर दो और लाइक का बटन दबा दो। फिर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। लगता है आज डैश होगी, तो क्या होगी आज? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, लगता है आज वर्षा होगी। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, डकार जाना मुहावरे का अर्थ है, तो क्या है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, हड़प लेना। डकार जाना, हड़प लेना। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। आजकल चोरों डैश गिरोह सक्रिय है, तो बताइए किसका, तो क्या आएगा इसमें? आजकल चोरों का, ऑप्शन फोर, गिरोह सक्रिय है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तो खग, खग का क्या होगा? हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन फोर, खग का पर्यायवाची है पक्षी। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो बताइए, उसकी शिकायत पूर्णतः सही थी, तो यहाँ पर क्या आएगा इसकी जगह? तो क्या आएगी?
तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, अक्षरस। आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, कल आपकी नौ बजे जीके की क्लास होगी, आपको उस क्लास को भी लेना है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। श्याम की खराब स्थिति को देखकर मुझे दुख और क्षोभ हुए। तो बताइए किसमें त्रुटि है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, और क्षोभ हुए, हुआ आएगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। आगे बढ़ते हैं। एक विद्वान ने परीक्षा की डैश आग से की है, तो क्या की है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, तुलना आग से की है। आगे बढ़ते हैं। विपत्ति का पर्यायवाची बताइए, तो क्या होगा? हमारा सही जवाब है विपत्ति का ऑप्शन ए, मुसीबत। आगे बढ़ते हैं। अब इसमें त्रुटि बतानी है आपको प्रश्न नंबर नौ में। कक्षा के सभी छात्र गुरुजी की आदर करते हैं, तो बताइए किसमें त्रुटि है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, गुरुजी का आदर करते हैं, ऐसे आएगा। आगे बढ़ते हैं। अब इस खंड दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। जीवन में उन्नति चाहते हो तो परिश्रम करो, तो बताइए उन्नति की जगह और क्या आ सकता है चारों में से? हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, जीवन में विकास चाहते हो तो परिश्रम करो। दोस्तों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो आप हमारी website W W dot Naukri aspirant dot com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। यह हमारी वेबसाइट का लोगो है। यहाँ से आप upcoming exam, for example C G L, G D, H TET, C TET, anyone कोई भी एग्ज़ाम हो उसकी तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से आपको हर सब्जेक्ट के एम सी, एम सी क्यू और क्यूज़ मिल जाएंगे, जिसको करने से आपकी तैयारी और ज़्यादा बेहतर होगी। यहाँ से आप हर सब्जेक्ट यानी हर स्टेट के एग्ज़ाम की तैयारी भी कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। रास्ता दिखाने वाला, क्या बोलेंगे उसको? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, मार्गदर्शक। आगे बढ़ते हैं। बताइए कौन से भाग में त्रुटि है? यदि आप अपनी और अपनी परिवार की भलाई चाहते हो तो यहाँ से चले जाओ, तो बताइए किस में त्रुटि है?
तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, अपनी की जगह अपने परिवार की भलाई चाहते हो तो ऐसे आएगा। आगे बढ़ते हैं। हठ खेलिया सूझना मुहावरे का अर्थ है, तो बताइए हठ खेलिया सूझना। हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, मजाक उड़ाना। आगे बढ़ते हैं। मांसाहारी, इसका विलोम बताइए। तो मांसाहारी का क्या होगा? ऑप्शन बी, शाकाहारी। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, साक्षर। चारों में से ऑप्शन थ्री ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बताइए दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। तीव्र वाला, क्या बोलेंगे इसको? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, कुशाग्र बुद्धि। आगे बढ़ते हैं। शाश्वत का विलोम शब्द है, बताइए शाश्वत का क्या होगा? हाँ, हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, क्षणिक। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। मैं पौधे डैश रहा हूँ, तो क्या होगा? मैं पौधे लगा रहा हूँ, ऑप्शन थ्री। आगे बढ़ते हैं। इसमें भी बताना है, जिसने मन रूपी मतवाले हाथी को वश में कर लिया वही सच्चा शूरवीर है। तो मतवाले की जगह बताइए क्या आ सकता है? तो हमारा मत वाले की जगह ऑप्शन थ्री, मदमस्त। जिसने मदमस्त रूपी हाथी को वश में कर लिया वही सच्चा शूरवीर है। आगे बढ़ते हैं। अब इस गद्यांश को पढ़कर हमें इसके प्रश्नों के अनुसार वो देना है, ऑप्शन के अनुसार जवाब। किताबें हमारी सबसे अच्छी डैश है। किताबें आत्मा और मन के लिए भोजन है। पुस्तकें हमारे दुखों में डैश दे सकती है और जीवन की चिंताओं को भूलने में मदद कर सकती है। ये जीवन में डैश का रहस्य खिलाती है और जीवन के अंधेरे में डैश दिखाती है। ये हमें सिखाती है कि बुराई पर अच्छाई की डैश होती है। तो चलिए पहले फर्स्ट लाइन पढ़ते हैं। किताबें हमारी सबसे अच्छी डैश है, तो क्या है? सहकर्मी, दुश्मन, सहपाठी, दोस्त। तो क्या है?
किताबें हमारी सबसे अच्छी ऑप्शन फोर दोस्त है। आगे देखते हैं। किताबें आत्मा और मन के लिए भोजन है। पुस्तकें हमारे दुखों में हमें डैश दे सकती है। तो क्या दे सकती है? वेदना, अशांति, संतावना, तकलीफ। तो क्या दे सकती है? ऑप्शन थ्री, संतावना दे सकती है और जीवन की चिंताओं को भूलने में मदद कर सकती है। ये जीवन में खालिस्तान का रहस्य सिखाती है। तो क्या सिखाती है? दरिद्रता, विफलता, निष्फलता, सफलता। तो किसका रहस्य सिखाती है? सफलता का, ऑप्शन फोर। आगे बढ़ते हैं। ये जीवन के अंधेरे में खालिस्तान दिखाती है। तो क्या दिखाती है? रोशनी, भ्रम, भय, आशंका। तो ये जीवन के अंधेरे में क्या दिखाती है? ऑप्शन ए, रोशनी दिखाती है। आगे देखते हैं। ये हमें सिखाती है कि बुराई पर अच्छाई की डैश होती है। तो क्या होती है? विजय, विजेता, अजय, पराजय। तो बुराई पर अच्छाई की ऑप्शन ए विजय होती हूँ। तो चलिए फिर ऑप्शन के साथ इसको पढ़ लेते हैं। किताबें हमारी सबसे अच्छी दोस्त है। किताबें आत्मा और मन के लिए भोजन है। पुस्तकें हमारे दुखों में हमें संतावना देती है और जीवन की चिंताओं को भूलने में मदद करती है। ये जीवन में सफलता का रहस्य सिखाती है और जीवन के अंधेरे में रोशनी दिखाती है। ये हमें सिखाती है कि बुराई पर अच्छाई की जीत या विजय होती है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, दिवस। चलिए अब हम अपने अगले शिफ्ट के एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, मैदान मारना मुहावरे का अर्थ है। तो बताइए मैदान मारना। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, लड़ाई जीतना। वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बताइए कौन से भाग में त्रुटि है, हमें वो बतानी है। मैं आवश्यक परिस्थितियों की उत्पन्न हो जाने के कारण बैठक में उपस्थित नहीं हो सकता। तो बताइए किसमें है? ऑप्शन थ्री में त्रुटि है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तो जीने का कुछ तो उद्देश्य होना चाहिए। तो उद्देश्य की जगह क्या आ सकता है?
तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, वेरी गुड, प्रयोजन। आगे बढ़ते हैं। अब इसमें बताना है विष्णु के अनेक अभिधान है। तो क्या है विष्णु के अनेक? तो विष्णु के अनेक नाम है, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। अब इसमें बताना है, चयन करना है आपको रिक्त स्थान में। अध्ययन से ज्ञान बढ़ता है, आर्थिक शक्ति मजबूत होती है, खालिस्तान यश प्राप्त होता है। तो क्या प्राप्त होता है? हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन थ्री, और यश प्राप्त होता है। आगे बढ़ते हैं। इसमें भी रिक्त स्थान भरना है। बड़े दुख की बात है, खालिस्तान आप जैसे स्नेही मित्र के घर भी मैं विवाह के अवसर पर न आ सका। तो बड़े दुख की बात है कि आप जैसे स्नेही मित्र के घर भी मैं विवाह के अवसर पर न आ सका। चलिए, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए। व्याकरण जानने वाला, क्या बोलेंगे इसको? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, व्याकरण जानने वाला वैयाकरण। आगे बढ़ते हैं। अब बताने कौन से भाग में त्रुटि है। मनुष्य का आवश्यकताओं के लिए तो बहुत कुछ है, परंतु उसके लोभ के लिए भी, लोभ के लिए कुछ भी नहीं है। तो बताइए किसमें त्रुटि है? ऑप्शन ए। दिए गए शब्द का विलोम चुने। हमारे अगले प्रश्न में है ये आत्मघात। तो बताइए क्या होगा इसका उल्टा? आत्मघात, इसका उल्टा होगा आत्मरक्षा। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। प्राचार्य महोदय ने उस घर जाने की अनुमति प्रदान कर दी। उसे घर जाने की अनुमति प्रदान कर दी। तो अनुमति की जगह क्या आएगा? ऑप्शन फोर, घर जाने की आज्ञा प्रदान कर दी। आगे बढ़ते हैं। चलिए हम इस गद्यांश को पढ़ लेते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस हर वर्ष पाँच जून को पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा हेतु जनता में खालिस्तान का प्रसार करने के लिए मनाया जाता है। भारत सरकार पर्यावरण को सुधारने के लिए काफी अभियान खालिस्तान है। हाल ही में स्वच्छ भारत खालिस्तान शुरू किया गया है। सरकार के साथ साथ खालिस्तान आदमी को भी प्रण लेना चाहिए कि वो वातावरण को साफ रखे। छोटी सी खालिस्तान से हम अपने और आसपास के वातावरण को साफ रख सकते हैं। तो चलिए पहली लाइन पढ़ते हैं, फिर उसके ऑप्शन देखते हैं।
विश्व पर्यावरण दिवस हर वर्ष पाँच जून को पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा हेतु जनता में खालिस्तान का प्रसार करने के लिए मनाया जाता है। तो जागरूकता, समानता, अज्ञानता, स्वाधीनता। तो क्या आएगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, जागरूकता। आगे देखते हैं। भारत सरकार पर्यावरण को सुधारने के लिए काफी अभियान खालिस्तान है। तो क्या आएगा? बताती, मनाती, चलाती, सजाती। तो काफी अभियान ऑप्शन थ्री चलाती है। आगे देखते हैं। हाल ही में स्वच्छ भारत खालिस्तान शुरू किया गया है। तो क्या किया गया है? उत्सव, अभियान, अभिमान, मनोरंजन। तो क्या शुरू किया गया है? स्वच्छ भारत अभियान, ऑप्शन बी। आगे देखते हैं। सरकार के साथ साथ खालिस्तान आदमी को भी प्रण लेना चाहिए कि वो वातावरण को साफ रखे। तो सरकार के साथ साथ आम, गरीब, अमीर, खास। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, सरकार के साथ साथ आम आम आदमी को भी प्रण लेना चाहिए कि वो वातावरण को साफ रखे। छोटी सी खालिस्तान से हम, तो किससे? चहल पहल, प्रयास, टहल। छोटी सी, ऑप्शन बी, छोटी सी पहल से हम हम अपने और आसपास के वातावरण को साफ रख सकते हैं। तो एक बार ऑप्शन के साथ पढ़ लेते हैं। विश्व पर्यावरण दिवस हर वर्ष पाँच जून को पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा हेतु जनता में जागरूकता का प्रसार करने के लिए मनाया जाता है। भारत सरकार पर्यावरण को सुधारने के लिए काफ़ी अभियान चलाती है। हाल ही में स्वच्छ भारत अभियान शुरू किया गया है। सरकार के साथ साथ आम आदमी को भी प्रण लेना चाहिए कि वो वातावरण को साफ रखे। छोटी सी पहल से हम अपने और आसपास के वातावरण को साफ रख सकते हैं। तो चलिए अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। रिक्त स्थान भरना है इसमें। 26 जनवरी का दिन हमारे देशवासियों के लिए खालिस्तान पर्व है। तो कैसा पर्व है? हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, राष्ट्रीय पर्व है। आगे बढ़ते हैं। कौन से भाग में त्रुटि है वो बताना है हमें। तुष्टिकरण की नीति अपनाकर नए व्यक्ति आगे बढ़ सकती है और नए राष्ट्र। तो किसमें त्रुटि है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, नए व्यक्ति आगे बढ़ सकती है, इसमें त्रुटि है। आगे बढ़ते हैं। अल्पायु का विलोम बताइए। तो क्या होगा अल्पायु का?
हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, दीर्घायु। आगे बढ़ते हैं। एक उदर से जन्म लेने वालों के लिए एक शब्द का प्रयुक्त होता है। तो बताइए, एक उदर से जन्म लेने वालों या एक उदर से जन्म लेने वाला क्या बोलेंगे उसको? सहोदर, पेट, उत्तम, समान। तो एक उदर से यानी एक पेट से जन्म लेने वाला, तो सगा भाई तो होता है या बहन होती है, तो उसको बोलेंगे सहोदर। आगे बढ़ते हैं। कमल का पर्यायवाची शब्द, तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, जलज। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए क्या होगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, सैनिक। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान भरना है। गोपाल आजकल चित्रकला का खालिस्तान रहा है, तो क्या कर रहा है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, गोपाल आजकल चित्रकला का अभ्यास कर रहा है आएगा। आगे बढ़ते हैं। मृग का पर्यायवाची बताइए। मृग का क्या होगा? हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन बी, हिरण। क्या है? हिरण। आगे बढ़ते हैं। बट्टा लगाना मुहावरे का अर्थ है, तो क्या है बट्टा लगाना? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, कलंक लगाना। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो क्या होगा इसका? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, अभ्यास। चलिए अब हम अपनी अगली शिफ्ट के एमसीक्यू देखते हैं। दोस्तों, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दो और लाइक का बटन भी सभी दबा दो। चलिए फिर हम अपने शिफ्ट के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। स्वर्ण कुमार, स्वर्ण कुमार की कहानी मर्म को छूने वाली है, तो बताइए इसकी जगह क्या आ सकता है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, मर्म स्पर्शी। आगे बढ़ते हैं। इसके कौन से भाग में त्रुटि हमें वो बताना है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राजनीतिक होने का साथ साथ भावप्रवण साहित्यकार भी थे, तो बताइए किसमें त्रुटि है? ऑप्शन थ्री, होने के आएगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, तो बताइए कौन सा ठीक है चारों में से?
ऑप्शन बी आदित्य। अब इसमें बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? ऑप्शन ए कवयित्री, ये वाला ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लहू का घूंट पीकर रह जाना मुहावरे का अर्थ है। तो लहू का घूंट पीकर रह जाना क्या होगा इसका? हमारा सही जवाब होगा चारों में से क्रोध करना, क्रोध शांत करना, शांत होना, डर जाना, अपमान सह कर, सहन कर लेना। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, अपमान सहन कर लेना। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। तप करने वाला किसी की निंदा नहीं करता। तो बताइए तप करने वाला इसकी जगह क्या आएगा? तप करने वाला क्या होता है? ऑप्शन बी तपस्वी होता है। आगे बढ़ते हैं। कल्प वृक्ष का पर्यायवाची शब्द कल्प वृक्ष क्या बोलेंगे उसको? देववृक्ष, तरु, हरी पेड़। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए देववृक्ष। आगे बढ़ते हैं। चलिए इस गद्यांश को पढ़ते हैं। दीपावली को कई लोग घरों में खालिस्तान बनाते हैं। इस दिन सब लोग सगे संबंधियों को खालिस्तान देते हैं। बच्चे नए वस्त्र पहनते हैं। इस दिन घरों में तरह तरह के खालिस्तान बनते हैं। रात को सब लोग लक्ष्मी पूजन करके पटाखे खालिस्तान हैं। इस दिन घर खालिस्तान से रोशन किए जाते हैं। तो यह है, पहले पहले लाइन देख लेते हैं। दीपावली को कई लोग घरों में खालिस्तान बनाते हैं। तो क्या? गुब्बारे, चमोली, खटोली, रंगोली। तो क्या बनाते हैं? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, घरों में रंगोली बनाते हैं। आगे बढ़ते हैं। इस दिन सब लोग सगे संबंधियों को खालिस्तान देते हैं। तो क्या देते हैं? उपहार, तिरस्कार, नमस्कार, प्रहार। तो क्या देते हैं सभी लोग? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, उपहार देते हैं। आगे बढ़ते हैं। बच्चे नए वस्त्र पहनते हैं। इस दिन घरों में तरह तरह के खालिस्तान बनते हैं। तो क्या बनते हैं? पकवान, उपहार, अनाज, फल। तो तरह तरह के क्या बनते हैं घरों में? ऑप्शन ए पकवान बनते हैं। आगे बढ़ते हैं। रात को सब लोग लक्ष्मी पूजन करके पटाखे खालिस्तान हैं। तो क्या करते हैं? गिराते, जलाते, दौड़ाते या चलाते। तो रात को सब पटाखे जलाते हैं। आगे बढ़ते हैं।
इस दिन घर खालिस्तान से रोशन किए जाते हैं। तो किससे रोशन किए जाते हैं? दीपक, अग्नि, चमक, सफाई। तो किससे रोशन किए जाते हैं? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, दीपक से रोशन किए जाते हैं। चलिए अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। हमें शक्ति के अनुसार गरीबों की मदद करनी चाहिए। तो शक्ति के अनुसार इसकी जगह क्या आ सकता है? हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन फोर, यथा शक्ति। आगे बढ़ते हैं। कौन से भाग में त्रुटि है हमें ये बताना है। वन के पशुओं को ऐसा लगा कि उन्हें भी एक अच्छा शासन व्यवस्था अपनानी चाहिए। तो किसमें त्रुटि है? ऑप्शन थ्री, इसमें त्रुटि है। आगे बढ़ते हैं। हमें रिक्त स्थान बताना है। वह मेरे पास नहीं आ सका, खालिस्तान उसे बुखार था। तो क्या आएगा चारों में से? क्यों नहीं आ सका? क्योंकि उसे बुखार था। आगे बढ़ते हैं। इसमें भी हमें रिक्त स्थान बताना है। राधा वीणा बजा खालिस्तान है, तो क्या आएगा? राधा वीणा बजा, बताइए बताइए, ऑप्शन ए रही थी। आगे बढ़ते हैं। शत्रु का पर्यायवाची शब्द है बंधु, ईर्ष्यालु, शार्दलु, शार्दुल, रिपु। तो क्या है शत्रु का पर्यायवाची बताना है। हमारा सही जवाब ऑप्शन फोर रिपु है। आगे बढ़ते हैं। आगे होने वाला शब्द समूह, समूह एक शब्द प्रयुक्त होता है। तो आगे होने वाला शब्द बताइए, आगे होने वाला क्या बोलेंगे इसको? ऑप्शन ए भावी। आगे बढ़ते हैं। जिसके आने की तिथि मालूम न हो उसको क्या बोलेंगे? जिसके आने की तिथि मालूम न हो, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए अतिथि। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान बताना है। तिरंगा हमारे राष्ट्रीय स्वाभिमान खालिस्तान प्रतीक है। तो क्या है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए तिरंगा हमारे राष्ट्रीय स्वाभिमान का प्रतीक है। आगे बढ़ते हैं। चैन की बंसी यानी चैन की बंसी बजाना, मुहावरे का अर्थ बताइए। चैन की बंसी बजाना, खाली बैठना, बेरोजगार होना, बांसुरी बजाना, मौज करना।
तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, मौज करना। चैन के बंसी बजाना, मौज करना। आगे बढ़ते बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अर्वाचीन का विलोम शब्द बताइए। अर्वाचीन, तो इसका विलोम होगा ऑप्शन ए, प्राचीन। आगे बढ़ते हैं। अब कौन से भाग में त्रुटि है हमें ये बतानी है। आदमी वहीं तक जाता है वहां तक जाने की उसमें क्षमता हो, तो किसमें त्रुटि है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, जहां तक जाने की आएगा, वहां तक की जगह जहां तक। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान बताना है। मैं कल दिल्ली गया था, खालिस्तान दो दिन बाद कलकत्ता जाऊंगा। तो बताइए कौन सा आएगा? अन्यथा, वरना, यद्यपि और। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, मैं कल दिल्ली गया था और दो दिन बाद कलकत्ता जाऊंगा। आगे बढ़ते हैं। कृतज्ञ का विलोम शब्द है, बताइए क्या है? तो हमारा सही जवाब है कृतघ्न। दोस्तों, आज की आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही साथ आप बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। Thanks for everyone, bye bye, take care.